हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है All_Education में। तो आज हम बात करें ordnance factory apprentice documents verification को लेकर के। जैसे कि आप लोगों को पता हो कि कुछ फैक्ट्री का यहाँ पे ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ था Email के माध्यम से। आपको Email पे डॉक्यूमेंट सेंड करना था, उसी के हिसाब से आपका यहाँ पे वेरिफिकेशन करा लिया जाता था। और यहाँ पे जो लोग सिलेक्ट हुए थे खड़की पुणे से, यहाँ पे AFK से, तो यहाँ पे जो है ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, मतलब यहाँ पे आपको वहाँ पे जा करके यहाँ पे खड़की पुणे में और वेरिफिकेशन कराना था। इसका डेट भी आ गया था, उसके ऊपर हम वीडियो बनाए थे। उसके बाद से यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया था, वो भी हम आपको नोटिस दिए थे कि यहाँ पे जो भी जाना था आपको उसको पोस्टपोन कर दिया गया था कोविड-19 की वजह से। अब जो है इसका एक नया नोटिस जारी किया गया है, आप डेट देख सकते हैं 21 सितंबर 2020 को यहाँ पे जारी किया गया है, जिसमें आपका यह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस चेंज हो गया है। तो चलिए, आपको ना ही Email से करना है और ना ही आपको यहाँ पे जाना है। तो चलिए इसके बारे में बता रहे हैं कि किस तरह से आपका वेरिफिकेशन होगा, किस एड्रेस पे आपको भेजना है, क्या क्या आपको पूरा डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजना है। और आप यहाँ पे विषय में देख सकते हैं documents verification for engagement of trade apprentice. और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे हिंदी में दिया गया है और इंग्लिश में दिया गया है, दोनों बात बिल्कुल सेम है। तो चलिए हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं जूम करके। देखिए यहाँ पे आने के बाद से कुछ यहाँ पे डेट वगैरह आया था, सबको यहाँ पे रद्द कर दिया गया था। और नीचे आने के बाद से अब बताया जा रहा है आपको कि देखिए इस संबंध में आपको निर्देश दिया जाता है कि आप निम्नलिखित दस्तावेजों की हार्ड कॉपी जो राज्य पत्रिका अधिकारी या public notary द्वारा सत्यापित किए गए हो, निम्नलिखित पते पर 10 अक्टूबर 2020 या 10 अक्टूबर 2020 तक या उससे पहले भेजें। जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे, अभी हम आपको नीचे बताएंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे लगेगा और अभी आपको नोटरी भी दिखाएंगे किस तरह से बनता है। देखिए यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आपको बताया राज्य पत्रिका या public notary. यह जो राज्य पत्रिका में जो जिसे हम बोलते हैं गेजेटेड ऑफिसर, यहाँ पे कुछ हाई लेवल के जैसे SDM, DM, magistrate वगैरह आते हैं, उनका या तो सिग्नेचर चाहिए तभी आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन को माना जाएगा, या तो आपको public notary. देखिए सबसे आपका यहाँ पे जल्दी आसानी से बन जाएगा public notary जो होता है, आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी आपका यहाँ पे कोर्ट वगैरह होता है वहाँ पे आपको जाना है और जो भी वहाँ पे वकील होते हैं उनसे आपको संपर्क करना है कि public notary कौन लोग बनाते हैं। तो आपको वहाँ पे जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होगा वहाँ पे आपको एक स्टिकर लगाया जाता है, स्टाम्प, और उस पर आपको मोहर वगैरह लगाया जाता है। चलिए हम आपको एक बार दिखा दे रहे हैं, उसके बारे में डिटेल बताते हैं। तो आप कभी देखे होंगे ऐसे आपको यहाँ पर स्टिकर लगाया जाता है और यहाँ पे नोटरी का एक मोहर लगता होगा। आप कभी ज़रूरत पड़ा होगा कभी भी, जैसे कुछ वेरीफाई के लिए ही स्पष्ट रूप से जो मुख्य कार्य होता है ये वेरीफाई के लिए ही नोटरी बनवाया जाता है। तो यहाँ पर जाइएगा अपना डॉक्यूमेंट्स लेकर के और वहाँ पे आपको इस तरह का मोहर लग जाएगा, तो आपका डॉक्यूमेंट्स 100% मान्य होगा वेरीफाई के लिए। तो चलिए इसके बारे में और डिटेल हम आपको बता रहे हैं। और जब भी आप जाइएगा तो सभी आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे सबका ओरिजिनल भी लेकर के जाना है, उसके बाद से फोटो कॉपी लेकर के जाना है, क्योंकि जो भी आपका नोटरी वगैरह बनेगा फोटोकॉपी पर होगा और जो आपका ओरिजिनल जब दिखाएंगे तभी वहाँ पे मान्य किया जाएगा, उससे मैच कराया जाएगा। अगर फोटोकॉपी और ओरिजिनल उसके बाद से ही आपका यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा। तो आप लोग जाइए और नोटरी यहाँ पे बनवा लीजिए आप सभी डॉक्यूमेंट्स ले करके। और यहाँ पे जो बताया जा रहा है जो आपका एड्रेस, देखिए दोनों सेम एड्रेस है। यहाँ पे देख सकते हैं ये हिंदी में लिखा गया है और ये इंग्लिश में लिखा गया है। तो आपको क्या करना है, जो भी आपके पास लिफाफा होगा जिसमें आप डॉक्यूमेंट्स अपना सभी कुछ लगा करके इसके ऊपर इसी एड्रेस पे आपको यहाँ पे लिख करके भेजना है। इसी एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट भेजना है। चलिए और भी आपको बता दे रहे हैं इसके बाद। तो देखिए फर्स्ट नंबर में आपको जो ऑनलाइन करते समय आपका प्रिंट आउट निकला होगा उसको लगाना है। और यहाँ पे सेकंड में आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, जन्म तारीख प्रमाण पत्र, जो डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रूफ होता है, जिसके हम 10th का मार्कशीट भी यहाँ पे अपना लगा सकते हैं। सेकेंड में यहाँ पे थर्ड में बताया जा रहा है कि शैक्षणिक योग्यता, जो आपके पास 10वीं और ITI का सर्टिफिकेट है उसको इसके साथ लगाना है। सबका ये जीरोक्स कॉपी रहेगा और जो आपका नोटरी वेरीफाई होना चाहिए। और यहाँ पे फोर्थ नंबर में आपको बताया जा रहा है कि NCVT SCVT जो भी लोग आते हैं उसका मूल्य प्रमाण पत्र होता है, उसको भी आपका करना है, जो केवल ITI वालों के लिए है। और यहाँ पे जो पाँचवें नंबर बताया जा रहा है कि आपके पास आधार कार्ड, जो ऑनलाइन करते समय अपना ID proof दिया हुआ है, आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी है उसको भी आपको इसके साथ अटैच करना है, उसको भी आपको नोटरी के साथ वेरीफाई करवाना है। और यहाँ पे बताया जा रहा है छठे नंबर में कि आपका जो केंद्र सरकार का जो भी आपके पास जाति प्रमाण पत्र है, OBC ST SC से आते हैं, केंद्र सरकार का जो आपका सेंट्रल का आता है वही यहाँ पे आपका लगेगा, उसको इसके साथ भेजना है। और यहाँ पे बताया जा रहा है जो लोग फिजिकली हैंडीकेप आते हैं उनको अगर आप उसके रिलेटेड आते हैं, कैटेगरी में आते हैं, तो आपको उसका भी सर्टिफिकेट सेंड करना है। और नीचे आने के बाद से बताया जा रहा है इसमें देखिए कि जो कैंडिडेट यहाँ पे सत्यापित कराएंगे, इसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि राज्य पत्रिका द्वारा सत्यापित करके या नोटरी पब्लिक द्वारा नोटरी करके यहाँ पे रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट। हम तो कहेंगे आप स्पीड को पोस्ट करिए, क्योंकि स्पीड पोस्ट होता है वहाँ से जो आपका एक जो मिलता है उसका रजिस्टर नंबर, वहाँ से आप ट्रैक भी कर सकते हैं कि मेरा जो है लेटर कहाँ तक गया है। रजिस्टर में आपका कोई गारंटी नहीं होता है, तो आप लोग स्पीड पोस्ट करिए, 40 से 45 रुपये लगता है। और नीचे आने के बाद से बताया जा रहा है कि 10 अक्टूबर से पहले पहले आपको इसको भेज देना है, जो कि आप यहाँ पे भी एड्रेस बताया जा रहा है, इसी एड्रेस पे आपको भेजना है। और यहाँ पे एक और बताया जा रहा है कि देखिए लिफाफे की दाईं ओर के कोने पर XITI के बाद अपना सीरियल नंबर देना है। देखिए जो भी आपका मान लीजिए कि लिफाफा हो गया, यहाँ पे आपको एड्रेस लिख देना है, जो भी आपका एड्रेस पे भेजना है। और इसके दाईं कोने में आपको यहाँ पे XITI लिख करके आपको यहाँ पे अपना सीरियल नंबर ये आप देखिए एग्जाम्पल के लिए दिया गया XITI लिख करके 001, ये जो है आपको मिलेगा आपके मेरिट लिस्ट में, जो आपका मेरिट लिस्ट निकला था वहीं पे आपको सीरियल नंबर आपको मिल जाएगा आपके नाम के आगे। उसी सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे लिफाफे के ऊपर भी लिखना है, अपना जो आप सेंड करें उस एड्रेस पे यहाँ पे आपको फिल कर देना है। और बताया जा रहा है कि जब आप जो भी आप डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे, आपके ऑनलाइन का जो भी आप अपलोड किए होंगे डॉक्यूमेंट्स वगैरह, जैसे हाई स्कूल, आधार कार्ड, जो भी आप ITI का मार्कशीट वगैरह भेजे होंगे उससे मैच कराया जाएगा। अगर मैच करता है तब आपको आगे के इन्फॉर्मेशन मिलेगा, नहीं तो आपको बिना कुछ बताए आपका फॉर्म यहाँ पे रद्द कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल बी केयरफुली अपना सभी डॉक्यूमेंट्स को अच्छी तरीके से मैच कर लीजिए। यहाँ पे जो भी कुछ दिया गया है और इसी एड्रेस पे चाहे तो आप हिंदी में भी लिख सकते हैं और चाहे तो इंग्लिश में भी लिफाफे के ऊपर लिख करके डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं। अगर इसके बाद भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप हमें बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं, रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं।